नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सोनू सिंह और आप देख रहे हैं सोनू सिंह पीपीटी वाले। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Statistical Quality Control. तो प्रोडक्शन से रिलेटेड जितने भी एग्जाम्स होते हैं जनरली उनमें एग्जाम में पूछा ही जाता है क्वेश्चन कि what is S Q C, इसके क्या मेथड्स होते हैं, क्या इसकी टेक्निक्स होती हैं। तो इस पूरी वीडियो में हम इस पूरे टॉपिक को कवर करेंगे। तो वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है और मैं इस चीज़ की गारंटी दे सकता हूँ कि अगर ये वीडियो एंड तक आपने देखी हो तो आपको ये मतलब टॉपिक समझ में एकदम आ जाएगा, एग्जाम में लिखने लायक हो जाओगे। और इस मतलब वीडियो में हम सिर्फ थ्योरी कवर करेंगे, इसमें कोई न्यूमेरिकल नहीं होगा, कोई चार्ट्स नहीं होंगे, ठीक है। इसके कंट्रोल चार्ट्स भी होते हैं। तो इस पूरी वीडियो में हम थ्योरी पार्ट कवर करेंगे एस क्यू सी का, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने वीडियो के साथ। वीडियो में सबसे पहले देख लेते हैं कि क्वालिटी का क्या मीनिंग होता है, कंसेप्ट ऑफ क्वालिटी। अब एस क्यू सी पढ़ रहे हैं, Quality Control है, तो क्वालिटी तो पता होनी चाहिए ना। तो पढ़ लेते हैं। Quality refers to the sum of the attributes और प्रॉपर्टीज that describes a product. अब क्वालिटी को एक एट्रीब्यूट या प्रॉपर्टीज का सम बताया गया है। एट्रीब्यूट्स मतलब जो भी उसके काम करती है, क्या क्या उसकी खासियत है, जो एक प्रोडक्ट को बताए, ठीक है, उस चीज़ों का सम माना गया है क्वालिटी को, ठीक है। प्रोडक्ट के बारे में देखो, मैं सिंपल लैंग्वेज में बताता हूँ कि प्रोडक्ट के बारे में कि क्या उसकी खासियत है, कैसे कैसे वो काम करता है, क्या क्या उसके एट्रीब्यूट्स हैं, उस सब चीज़ों को बताने के लिए उसकी क्वालिटी कैसे पता चलेगी कि वो क्या क्या उसका काम है, क्या क्या वो कैसे वो काम करता है। These are generally expressed in terms of specific product characteristics such as length, width, weight, color, etcetera. भाई ये सारी चीज़ें एक्सप्रेस की जाती हैं प्रोडक्ट कैरेक्टरिस्टिक्स के अंदर, जो कि हो सकती हैं लेंथ हो सकती है, प्रोडक्ट कितना लंबा है, कितना मोटा है, क्या उसका वेट है, क्या उसका वजन है, क्या उसका कलर है, ठीक है। ये सारी चीज़ें मतलब अ-, अगर मतलब सही मात्रा में हो तो उसे क्वालिटी बोलेंगे। क्वालिटी कैसे चेक कर सकते हैं, ये सारी कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे चेक कर सकते हैं। ओके, तो क्वालिटी का मीनिंग क्लियर हो गया एकदम। भाई मतलब इस टॉपिक में यही है ना कि मतलब माइंड में ये बना के रखो कि आप किसी चीज़ का प्रोडक्शन कर रहे हो। मान के चलो आप पेन का प्रोडक्शन कर रहे हो किसी, है ना, तो पेन की क्वालिटी आप जानने के लिए क्या देखोगे कि पेन की लंबाई कितनी है, कितना मोटा है पेन, क्या उसका वजन है, किस कलर का आप पेन बना रहे हो, है ना। ये सारी चीज़ें अगर एक्यूरेट हैं तो क्वालिटी मेज़र करने के लिए ये सारी चीज़ें आप देखोगे एक्यूरेट हैं तो आप बोलोगे कि हाँ भाई परफेक्ट क्वालिटी का पेन बना रहे हैं। ओके, तो क्वालिटी का मतलब यहाँ पे यही हो गया, उसके क्या एट्रीब्यूट्स हैं, क्या प्रॉपर्टीज़ हैं, उसको डिस्क्राइब करता है किसी प्रोडक्ट के। Quality Control क्या होता है, अभी तक हमने क्वालिटी पढ़ा, Quality Control क्या होता है। Quality Control means those activities which assures that quality creation is performed in such a manner that the resulting product will perform its intended functions. अब Quality Control भाई सुनने में कैसा लग रहा है कि क्वालिटी को कंट्रोल किया जा रहा है, ठीक है। कंट्रोल किस लिए देख लेते हैं। Quality Control में ऐसी सारी एक्टिविटीज़ आ जाती हैं जो क्वालिटी क्रिएशन मतलब ऐसा बताती है क्वालिटी क्रिएशन मतलब अच्छे से परफॉर्म हो रहा है, ताकि जो हमारा फंक्शन मतलब रिजल्टिंग गुड्स है या रिजल्टिंग हमारा प्रोडक्ट है वो जो उसके इंटेंडेड फंक्शंस है वो पूरे कर पा रहा है। जैसे मान लो जैसे हम पेन बना रहे थे ना, तो पेन की Quality Control हम ये मतलब देखेंगे कि Quality Control से हमारा ये मतलब है पेन की कि उसकी क्वालिटी क्रिएशन, उसकी लंबाई एकदम सही है, मोटाई एकदम सही है, वो लिखने में एकदम सही है, उसका कलर एकदम मस्त है, मतलब उसके इंटेंडेड फंक्शंस जो भी है ना, अगर वो पेन परफॉर्म कर रहा है तो मतलब Quality Control उसका किया गया है अच्छी तरीके से, क्वालिटी उसकी एकदम अप टू द मार्क है। ओके, तो जो भी एक्टिविटीज़ अश्योर करे कि क्वालिटी क्रिएशन अच्छे ढंग से परफॉर्म किया गया है, वो सब आ गया Quality Control में। अभी यहाँ पे तीन स्टेजेस हैं Quality Control की। क्या क्या स्टेजेस हैं? इनपुट्स। मतलब इसका मतलब ये है कि Quality Control कहाँ कहाँ पे हम कर सकते हैं। सबसे पहले जैसे आप पेन बना रहे हो तो अपने इनपुट्स में क्या प्लास्टिक लगेगा, कैसे कैसे इंक्स लगेंगी। यहाँ पे इनपुट में क्या है, रॉ मटेरियल, पार्ट्स और सप्लाई। जो भी आपका रॉ मटेरियल है, पार्ट्स और सप्लाई है, उसकी क्वालिटी देखना कि उसकी क्वालिटी अच्छी है कि नहीं है। एक्सेप्टेंस टेस्ट करना कि उसको एक्सेप्ट करने से मतलब कैसे कैसे होगा, उसको एक्सेप्ट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। कुछ स्टैंडर्ड्स होते हैं, कुछ चेकलिस्ट होती हैं कि वो हमारे स्टैंडर्ड्स पे वो खरा उतर रहा है कि नहीं उतर रहा है, है ना। क्वालिटी ऑफ इनपुट, लास्ट में हम देखते हैं कि क्वालिटी ऑफ इनपुट्स क्या है, ठीक है। ये क्वालिटी ऑफ इनपुट चेक करने का प्रोसेस है। उसके बाद इनपुट के बाद क्या होता है, कन्वर्जन होता है। आप उस पेन को मतलब वर्क इन प्रोग्रेस में डालोगे, पेन के मतलब रॉ मटेरियल को। उसमें क्या है, प्रोडक्शन प्रोसेस सबसे पहले स्टार्ट हो जाएगी। उसके बाद आप कुछ कंट्रोल चार्ट्स बनाओगे। कंट्रोल चार्ट्स वाला पार्ट हम इस वीडियो में नहीं करेंगे, लेकिन मीनिंग यही है कि कंट्रोल चार्ट्स बना के आप देखोगे कि हमारा जो प्रोडक्शन है वो सही से हो रहा है कि नहीं हो रहा है। उसके बाद क्या करोगे, मॉनिटरिंग करोगे quality of semi finished goods, कि जो सेमी फिनिश्ड गुड्स हैं उसकी quality up to the mark है कि नहीं है, स्टैंडर्ड्स के हिसाब से है कि नहीं है, है ना। और लास्ट आ गया आउटपुट्स। आउटपुट्स की Quality Control कैसे करोगे, गुड्स और सर्विसेज जो भी सेमी फिनिश्ड गुड्स से बनेंगी उसको देखोगे, ठीक है। उसके बाद एक्सेप्टेंस टेस्ट करोगे कि उसको एक्सेप्ट किया जाए कि रिजेक्ट किया जाए, है ना। उसके लिए भी आप कुछ टूल्स लगाओगे यहाँ पे, ओके। तो ये ब्रीफ दे रहा हूँ एक तरह से मैं कि एस क्यू सी में ये सब होता है स्टार्टिंग में सबसे। तो ये तीन लेवल पे हम Quality Control करते हैं, इनपुट्स पे, कन्वर्जन पे, आउटपुट पे। एक्सेप्टेंस टेस्ट करके क्वालिटी ऑफ आउटपुट जांचोगे, जो क्वालिटी ऑफ आउटपुट है वो आ जाएगी, ठीक है। तो ये तीन स्टेजेस थे Quality Control के। अब Quality Control की टेक्निक्स क्या क्या होती हैं। अभी तक हम Quality Control पढ़ रहे हैं, एस क्यू सी अभी हमारा स्टार्ट नहीं हुआ है। Quality Control की चार टेक्निक्स होती हैं, जस्ट इन टाइम जैसे J I T, quality at source, inspection और एस क्यू सी मतलब Statistical Quality Control, ठीक है। इस वीडियो में हम एस क्यू सी करेंगे पूरा। तो एक एक लाइन का मीनिंग बता देता हूँ। जस्ट इन टाइम की मेरी एक पहली वीडियो भी आ रखी है, तो अगर नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में देख लेना जाके। जस्ट इन टाइम बेसिकली यही होता है। Quality Control कैसे होता है कि जस्ट इन टाइम का मतलब यह है कि आप इन्वेंट्री जो पहले से ला के रख रहे हो ना, कि आप रॉ मटेरियल्स पहले से ला के भर रहे हो अपने स्टॉक में, वो सब चीज़ें ना करो। जैसे कस्टमर की डिमांड आएगी, आपको पता चल गया कि हाँ ये कस्टमर हमसे कुछ मांगना चाह रहा है या कुछ ऑर्डर किया है इस कस्टमर ने, उसके हिसाब से अपनी इन्वेंट्री लेके आओ, उसके हिसाब से प्रोडक्शन शुरू करो। उससे पहले प्रोडक्शन शुरू नहीं करना है।
तो जस्ट इन टाइम ये होता है। क्वालिटी एट सोर्स क्या होता है? क्वालिटी एट सोर्स ये है कि भाई कोई भी आप प्रोडक्शन करोगे तो बहुत सारे प्रोसेसेस से होकर होगा ना प्रोडक्शन। ये तो है नहीं कि भाई मतलब रॉ मटेरियल लेके आए, दो मिनट में आपने आउटपुट बना दिया। भाई कुछ प्रोसेस होते हैं, वहाँ से होकर आपके रॉ मटेरियल को गुजरना पड़ेगा, तब जाके आपका आउटपुट आएगा। तो क्वालिटी एट सोर्स यही है कि जितने भी प्रोसेस आ रहे हैं, वर्कर्स क्या करें, वो दूसरे प्रोसेस में भेजने से पहले किसी भी रॉ मटेरियल को या किसी भी सेमी फिनिश्ड गुड्स को उसकी क्वालिटी चेक करें, ओके, ताकि मतलब आगे वो और ख़राब ना हो। तो किसी भी प्रोसेस में भेजने से पहले ही उसकी क्वालिटी चेक कर ली जाए। थर्ड होता है इंस्पेक्शन। इंस्पेक्शन का मतलब ये होता है कि आपके कुछ सेट स्टैंडर्ड्स हैं कि हमारा जो प्रोडक्ट है ना उसका वेट इतना होना चाहिए, उसकी क्वालिटी ऐसी होनी चाहिए, उसका टेस्ट ऐसा होना चाहिए, ओके। अब हम पेन बना रहे हैं तो उनकी उसकी इंक ऐसे इतनी डार्क होनी चाहिए, इतनी हल्की होनी चाहिए। तो इंस्पेक्शन में वो सारी चीज़ें आप सेट कर लेते हो पहले, जिसे हम कहते हैं स्टैंडर्ड्स। तो जो भी आपका आउटपुट आता है उसको आप स्टैंडर्ड के साथ मैच करते हो इंस्पेक्शन के अंदर, ओके। तो इंस्पेक्शन हो गया वो। और फोर्थ होता है एस क्यू सी या Statistical Quality Control. ये क्या होता है, ये आप आगे वीडियोस में देखेंगे ये क्या होता है। तो आगे बढ़ते हैं Statistical Quality Control के कंसेप्ट से। कंसेप्ट ऑफ एस क्यू सी है statistical quality control. Statistical quality control refers to the use of statistical methods in the monitoring and maintaining of the quality of product and services. अब जो भी मतलब हम क्वालिटी के बारे में यहाँ पे बात कर रहे हैं ना पूरी वीडियो में, तो प्रोडक्ट और सर्विस जो भी हम बना रहे हैं उसकी क्वालिटी मेंटेन करने के लिए ये कुछ स्टैटिस्टिकल मेथड्स होते हैं, उसको यूज़ करना ही Statistical Quality Control हो गया। Quality Control ही है बेसिकली, ये स्टैटिस्टिकल मेथड्स यूज़ करके होता है बस ये, ओके। स्टैटिस्टिकल मेथड्स ले लो कि ग्राफ आ गए, उसमें चार्ट्स वगैरह आ गए, ओके। तो ऐसे ऐसे करके मतलब ये सारा Quality Control करते हैं। और भी क्या कहा गया है कंसेप्ट के बारे में, it is the application of statistical technique to accept और रिजेक्ट प्रोडक्ट्स ऑलरेडी प्रोड्यूस। मतलब ये एक एप्लीकेशन है स्टैटिस्टिकल टेक्निक की कि एक्सेप्ट किया जाए प्रोडक्ट को या रिजेक्ट किया जाए जो कि पहले से बन चुके हैं, ठीक है। और to control the process and therefore product quality, या जो जिस दौरान वो बन रहे हैं ना प्रोडक्ट। एक तो पहला सिनेरियो ये हो गया कि प्रोडक्ट पहले से बन चुके हैं, उसके बाद उसको क्वालिटी टेस्ट करो, उसके हिसाब से उसको एक्सेप्ट करो या रिजेक्ट करो। सेकंड सिनेरियो हो गया और कि कंट्रोल करना प्रोसेस को, कि प्रोडक्ट जो भी बन रहा है उसके दौरान ही उसको कंट्रोल करना और उसके बाद उसकी प्रोडक्ट क्वालिटी देखना, ठीक है। While the latter is called process control, latter जो है मतलब जो बाद वाला सीन है कि प्रोसेस के दौरान ही उसको कंट्रोल करना क्वालिटी को, कि सही से प्रोसेस हो रहा है कि नहीं, उसको हम बोलेंगे process control. And the former is called acceptance sampling. और जो फॉर्मर है कि प्रोडक्शन होने के बाद पूरा मतलब गुड्स वगैरह प्रोड्यूस हो गए, उसके बाद उसको स्टैटिस्टिकल टेक्निक लगा के देखो एक्सेप्ट करना है कि रिजेक्ट करना है, उसको बोलेंगे एक्सेप्टेंस सैम्पलिंग, ठीक है, एक्सेप्टेंस सैम्पलिंग।
तो यहाँ पे दो मेथड्स दिख रहे हैं तुम्हें, अंडरलाइन किए हुए मैंने, प्रोसेस कंट्रोल और एक्सेप्टेंस सैम्पलिंग। तो फर्स्ट हमारा डिस्कस होगा इस वीडियो में concept of S Q C for process control और सेकंड होगा S Q C for acceptance sampling. तो स्टार्ट करते हैं हम अपने प्रोसेस कंट्रोल के साथ। So S Q C for process control. Process control क्या पढ़ा था हमने कि जो मतलब प्रोडक्ट बन रहे हैं, प्रोडक्शन प्रोसेस हो रही है, उसी के दौरान उसकी क्वालिटी को ठीक किया जाए। S Q C for process control is based on the probability theory. It is common that when several identical parts are manufactured, some are little large and some are little small, but most will be of same size. अब ये भाई बहुत कॉमन है कि अगर हम पेन बना रहे हैं तो कुछ पेन्स क्या होंगे, बहुत मतलब जो हमारा स्टैंडर्ड सेट है कि इतने ही इंचेस का होना चाहिए, उससे थोड़े से कम इंच के होंगे कुछ पेन्स, है ना, या कुछ पेन्स होंगे उससे थोड़े से बड़े होंगे, हल्का सा माइनर सा डिफरेंस होता ही होता है। Okay, when the frequency और count of item by size is plotted with size on the horizontal scale and count on the vertical scale, a normal bell shape curve is obtained. अब जो भी हमने देखा था कि कुछ जो पेन्स होंगे वो कम साइज़ के होंगे, कुछ पेन्स ज़्यादा साइज़ के होंगे, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा पेन्स जो हम बना रहे हैं वो एकदम एग्जैक्ट साइज़ के होंगे, ठीक है। कुछ माइनर सा डिफरेंस होता है लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा एग्जैक्ट साइज़ के होंगे। अगर उस चीज़ को ही हम मतलब एक ग्राफ पे प्लॉट करें, ठीक है, जो जहाँ पे हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे हम साइज़ रखें और वर्टिकल एक्सिस पे कितने पेन्स हम बना रहे हैं जो कि काउंट रखें, तो एक बेल शेप का कर्व आ जाएगा। देख रहे हो यहाँ पे बेल शेप का कर्व है। यहाँ पे आप दो चीज़ें देख पा रहे होगे कि ये हमारे मतलब फिक्स साइज था कि वन सेंटीमीटर या इंचेस का हम पेन बना रहे हैं या कुछ भी एक प्रोडक्ट बना रहे हैं वन इंच का, तो कुछ जो आइटम होंगे, कुछ आइटम वो इतने इंच के होंगे पॉइंट नाइन नाइन फाइव के, ये माइनर सा डिफरेंस है, छोटे होंगे उससे जो भी हमने डिसाइड किया था, और कुछ आइटम्स इससे बड़े होंगे वन पॉइंट जीरो जीरो फाइव, हल्के से बड़े होंगे, ठीक है। लेकिन जो ज़्यादातर हैं काउंट में देखो, ज़्यादातर जो आइटम है वो पूरे एग्जैक्ट साइज के होंगे। तो ये बेल शेप का आवाज़ आता है एक। ओके, तो ये दो लाइंस देख लो, अगर इससे भी छोटे आइटम्स निकले या इससे भी बड़े आइटम्स निकले, जो भी माइनस सा डिफरेंस है, माइनस सा डिफरेंस ना होकर एकदम मेजर डिफरेंस हुआ, ठीक है, तो वो मतलब एकदम बाहर हो गया हमारे कर्व से, बेल शेप करके बाहर। तो जो अंदर के डिफरेंसेस हैं ना, वन के इधर के जो माइनर डिफरेंसेस हैं, उसको हम कहते हैं चांस कॉजेज ऑफ वेरिएशन, ठीक है। चांस कॉजेज मतलब कभी भी हो सकते हैं, कभी नहीं भी हो सकते, ठीक है, बहुत कम चांसेस होते हैं, है ना, बिल्कुल माइनस है डिफरेंस के लिए। लेकिन हम इससे भी छोटे हो गए या इससे भी बड़े हो गए प्रोडक्ट्स, है ना, अगर वन से ज़्यादा ही बड़े निकल गए या वन से बहुत ही ज़्यादा छोटे निकल गए, तो उसको बोलेंगे हम असाइनेबल कॉजेज ऑफ वेरिएशन, जो कि मतलब कुछ, कुछ ना कुछ हमारी गलती होगी उसकी वजह से हमने बिल्कुल ही ख़राब प्रोडक्ट बनाया है, ठीक है। तो यहाँ पे दो कॉजेज होते हैं, chance cause of variation and assignable causes of variation. तो ये दोनों वेरिएशंस पढ़ लेते हैं।
फर्स्ट है चांस कॉजेज ऑफ वेरिएशन, कि मतलब थोड़े से कुछ ऐसे हुआ, चांस हुआ और हमारा प्रोडक्ट थोड़ा सा बड़ा या छोटा निकल गया। Chance causes are reasons for minor variations. Minor variations देख रहे हो, एकदम कम variations in the quality characteristics that are inspected. These causes do not cause the item to be rejected as the variations are within the tolerance limit. अब कुछ टॉलरेंस लिमिट है यार, वन से अगर थोड़े से एकदम हल्के से बड़े आइटम बनाए हैं आपने तो एक्सेप्टेबल है वो, ठीक है। तो मतलब चांस कॉजेज ऑफ वेरिएशंस, उसके जो आइटम आउटपुट आते हैं इसकी वजह से उसको हम रिजेक्ट नहीं करते हैं बेसिकली, ठीक है, क्योंकि ये with in the tolerance limit है। जैसे कि हमने पीछे ग्राफ में देखा था, वन से अगर मतलब माइनर से बड़े हैं या माइनर से छोटे हैं तो उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। These causes can not be control और प्रिवेंटेड। अब भाई ये जो कॉजेज होते हैं मतलब कंट्रोल नहीं कर सकते हम, प्रिवेंट भी नहीं कर सकते हैं, ये मतलब हो ही जाते हैं, या करंट के उसकी हो गया या कुछ कुछ ना कुछ हुआ, ज़्यादा रॉ मटेरियल हल्का सा चला गया है ना, तो उसकी वजह से हमारे ये हो जाते हैं वेरिएशंस। वेरिएशन का मतलब बदलाव होता है। तो सेकंड है assignable causes of variations. Assignable causes यही होगा कि हमारे जो डिसाइडेड लिमिट थी उससे बहुत ही ज़्यादा बड़े प्रोडक्ट्स बन रहे हैं या उससे बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट प्रोडक्ट्स या छोटे प्रोडक्ट्स बन रहे हैं। तो पढ़ लेते हैं। These causes are external to the process and cause large variation in quality characteristics, making items liable to be rejected. अब ये कॉजेज जो होते हैं एक्सटर्नल होते हैं, जो भी प्रोसेस है उससे एक्सटर्नल होते हैं, ठीक है, मतलब ये ज़बरदस्ती के होते हैं, कुछ ना कुछ गलती होती है उसकी वजह से हो जाते हैं। और ये मतलब कॉज करते हैं लार्ज वेरिएशन, बिल्कुल एकदम डिफरेंट ही बना रहे हो, आपने वन डिसाइड किया है तो फाइव बना रहे हो, है ना। In the quality characteristics making item liable to be rejected, जो आइटम है उसको रिजेक्ट करने के लायक। अब भाई वन तुम्हारा साइज था, आप फाइव बना रहे हो गलती से, तो उसको रिजेक्ट ही करोगे ना, वन में तो रखोगे नहीं उसको, एक्सेप्ट तो करोगे नहीं। So these cause major variation in quality characteristics. Major variations होते हैं, माइनर वेरिएशंस तो होते नहीं हैं। माइनर वेरिएशंस किसमें होते हैं? चांस कॉजेज में, ठीक है, असाइनेबल कॉजेज में होते हैं major variations. These include wear and tear of machine parts, improper raw material, negligence of operations. अब भाई इसमें क्या क्या आ सकता है? Wear and tear of machine parts, machine parts को सही से नहीं रखा गया, उसको टाइमली अपडेट नहीं किया गया, सफाई नहीं हुई अच्छे से। Improper raw material, raw material कोई अच्छी क्वालिटी का नहीं था, मतलब जाना कुछ था चला कुछ गया, है ना। नेग्लिजेंस ऑफ ऑपरेशंस, ऑपरेशंस पे ध्यान नहीं दिया गया, कुछ भी किसी के बाद भी कुछ भी प्रोसेस कर रहे हो, है ना, तो उसकी वजह से असाइनेबल कॉजेज हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा डिफरेंस होता है आउटपुट्स में, ठीक है। मतलब पेन बना रहे हो ना आप, तो उसमें कभी इंक बहुत ज़्यादा भर गई, इंक बहुत कम रह गई, ये समझ रहे हो आप, उसका कलर बहुत डिफरेंस हो गया। आप सोच रहे थे वाइट पेन बनाऊंगा लेकिन थोड़ा सा क्रीमी कलर हो गया कुछ पेन्स का, है ना, तो वो सब आ जाते हैं असाइनेबल कॉजेज में।
When it is known that improper size is made as result of an assignable cause, अगर हमें पता चल जाए कि इम्प्रॉपर साइज क्यों बन रहा है किसी असाइनेबल कॉज की वजह से, हमें कॉज पता चल जाए कि इस वजह से हमें बन रहा है, वो जो भी हमारे डिफरेंस है इस वजह से आ रहे हैं, it is possible to stop, detect the cause and rectify it. ठीक है, तो ये संभव होता है कि उसको स्टॉप किया जाए, उस कॉज को डिटेक्ट किया जाए और रेक्टिफाई किया जाए, उसको सुधारा जाए। ठीक है, तो ये होते हैं assignable causes of variation. Second आ गया है आपका SQC for acceptance sampling. अभी क्या पढ़ा था हमने, XQC for process control. अभी एक्सेप्टेंस सैम्पलिंग के लिए क्या होता है देखो, it is based on the premises that a sample represent the whole lot from which the sample is drawn. अब भाई इसमें क्या मतलब रणनीति रखी गई है कि जो भी आप अगर आइटम बना रहे हो, जैसे मैंने पेन ही बनाया है तो पेन ये तो नहीं है एक एक करके हम निकालेंगे, जैसे मैंने सौ पेन एक बारी में निकाल दिए, फिर थोड़ा सा मतलब गैप लेके फिर सौ पेन एक बारी में, तो सौ सौ पेन के मैं डब्बे बनाऊंगा, लॉट्स बनाऊंगा, ठीक है, डब्बों में रखूंगा सौ सौ पेन। तो आप मतलब आपको चेक करना है कि हाँ भाई ये सारे पेन्स कैसे हैं, सही चल रहे हैं कि नहीं। तो आप क्या करोगे, उस डब्बे में से सौ पेन का जो एक डब्बा है जिसको मान लो ए नाम दे दिया मैंने, तो उसमें से आप कोई दो तीन पेन निकालोगे और चला के देख लोगे, हाँ भाई इसमें दो तीन पेन सही है, मतलब ऐसे ऐसे सैंपल लोगे उसमें से कि हाँ, जैसे कि आप दुकानों पे जाते हो तो चावल कैसे टेस्ट करते हो, थोड़े से चावल हाथ में लेके देख लेते हो कि हाँ भाई ये चावल तो सही है, मतलब इसके पूरे पूरे कट्टे में ऐसे ही चावल होंगे या पूरी बोरी में ऐसे ही चावल होंगे। तो वैसे ही होता है सैंपल लेना। तो इसमें एसक्यूसी में भी यही है कि आपको प्रोडक्शन हो गया पूरा, उसके बाद आप उसमें से कुछ मतलब सैम्पल्स उठाओगे, उसको चेक कर लोगे उसकी क्वालिटी, और आप उस उसके बेसिस पे पूरी क्वालिटी डिसाइड कर लोगे कि हाँ पूरे लॉट की क्वालिटी अच्छी होगी। तो आइए आगे पढ़ लेते हैं। In this method samples are taken out and are carefully inspected to detect defects. ठीक है, सैम्पल्स ले लिए कुछ, उसमें से तीन चार पेन्स उठा लिए और उसमें मतलब सही से उसको इंस्पेक्ट किया गया डिफेक्ट निकालने के लिए। On the basis of number of defects found the lot is accepted और rejected. If defects are few lot is accepted, it is rejected when defects are more. अब भाई कुछ उसमें सैंपल उठाए आपने, उसको इंस्पेक्शन कर रहे हो, अगर उसमें डिफेक्ट्स ज़्यादा हैं तो उसको रिजेक्ट कर दोगे पूरे लॉट को, भले ही आपने जो सैंपल है वही डिफेक्टिव उठाया हो, लेकिन आप पूरे लॉट को रिजेक्ट कर दोगे, बोलोगे कि ये आगे नहीं बढ़ेगा, तो उसको मतलब डिस्पोज ऑफ कर दोगे और दोबारा से प्रोडक्शन शुरू करोगे। लेकिन अगर डिफेक्ट्स माइनर से हैं या बहुत कम हैं या नहीं हैं डिफेक्ट्स, तो आप उस पूरे लॉट को एक्सेप्ट कर लोगे। ठीक है, on the basis of samples you have taken, all right, जो भी आपने सैंपल उठाया है उसके बेसिस पे, भले ही आपने दो तीन पेन उठाए हो बस वही अच्छे हो, पूरा लॉट बेकार हो, लेकिन आप पूरे लॉट को एक्सेप्ट करोगे क्योंकि आपका सैंपल जो है वो मतलब अच्छा है, डिफेक्ट फ्री है या बहुत कम डिफेक्ट्स हैं। तो यही होता है एक्सेप्टेंस सैम्पलिंग के लिए एसक्यूसी करना, statistical quality control.
Thus, acceptance sampling is used to take decisions regarding acceptance and rejection of a lot without having examined the entire lot, thereby providing economy of inspection. तो इसी तरीके से मतलब पूरे लॉट को मतलब इंस्पेक्शन ना करके पूरे लॉट का आपने उसमें से कुछ सैंपल्स उठा लिए और फिर उसको इंस्पेक्ट कर रहे हो उस सैंपल को बस, तो उसमें से हमारा टाइम भी बचेगा, इकोनॉमी ऑफ इंस्पेक्शन भी होगा, ठीक है। तो उसी के हिसाब से आप एक्सेप्ट करोगे किसी लॉट को या रिजेक्ट करोगे। तो ये भी हो गया S Q C for acceptance sampling. तो अभी आ जाते हैं एडवांटेजेस क्या होते हैं एस क्यू सी के। तो एस क्यू सी में हमने अभी तक क्या पढ़ लिया, क्वालिटी का क्या मीनिंग होता है, Quality Control का क्या मीनिंग होता है, क्या क्या स्टेजेस होते हैं Quality Control के, क्या क्या मेथड्स होते हैं या टेक्निक्स होती हैं Quality Control की। Quality Control की चार टेक्निक्स थी, क्या थी, जी I T थी, क्वालिटी एट सोर्स थी और इंस्पेक्शन थी और एस क्यू सी थी। तो एस क्यू सी हमारा टॉपिक था, तो एस क्यू सी हमने स्टार्ट किया, कंसेप्ट किया एस क्यू सी का, और एस क्यू सी के दो हमें उसमें से मेथड्स मिले, S Q C for process control and S Q C for acceptance sampling. S Q C for process control में क्या था कि हमारा प्रोडक्शन जो भी हो रहा है तो उसके दौरान ही हम उसकी क्वालिटी को ठीक किया जाए, और एक्सेप्टेंस सैम्पलिंग में हो गया कि हमारा पूरा प्रोडक्शन हो चुका है, मशीनें मशीनें सब बंद करके रख दी हैं, सारे लॉट्स तैयार हैं, फिर उसमें से एक दो सैम्पल्स उठाए जाए और उसको चेक किया जाए और एक्सेप्ट और रिजेक्ट किया जाए उसके हिसाब से। अभी हम आगे हैं अपने नेक्स्ट जो सब टॉपिक है एडवांटेजेस ऑफ एस क्यू सी, कि क्या फ़ायदा होता है एस क्यू सी से। फर्स्ट इसका पॉइंट है it helps prevent defects from being made. भाई जो डिफेक्ट्स हो रहे हैं ना उसको प्रिवेंट करता है कि ये डिफेक्ट ज़्यादा ना हो। Assignable causes signifying deviations in quality are detected and rectified. जो भी असाइनेबल कॉजेज हैं, जो मतलब ज़बरदस्ती के कॉजेज हैं, उसको मतलब डिटेक्ट किया जाता है और रेक्टिफाई किया जाता है। Costly rework, rejections and scrap are avoided. तो उसके हिसाब से ही जैसे असाइनेबल कॉजेज है ना, प्रोसेस कंट्रोल में थे ये सारी चीज़ें, तो उसी टाइम उसको ठीक किया जाता है ताकि रीवर्क ना हो ज़्यादा, दोबारा उसको काम ना करना पड़े, रिजेक्शंस ज़्यादा ना हो, हमारा ज़्यादा लॉस ना हो, स्क्रैप ज़्यादा ना हो, मतलब ज़्यादा वेस्ट ना हो उसमें। ओके, नहीं तो क्या होगा अगर हम एक्सेप्टेंस सैम्पलिंग करके उस पूरे लॉट को रिजेक्ट करेंगे तो लॉस तो एटलीस्ट एट लास्ट हमारा ही होगा ना। तो यही हो गया एडवांटेज एस क्यू सी का कि प्रोसेस कंट्रोल में असाइनेबल कॉजेज को डिटेक्ट करो और उसको रेक्टिफाई करो, और फिर ताकि हमारा रीवर्क कम हो, रिजेक्शंस कम हो और स्क्रैप कम हो। सेकेंड पॉइंट है it also helps avoidance of risk of accepting a bad lot. अब इसका मतलब यही है, इसमें एस क्यू सी में हम क्या करते हैं, लॉट्स बहुत सारे बन जाते हैं, उसके ऊपर से हम उसके सैंपल्स उठाते हैं। तो इसमें यही है कि हमारा बैड लॉट एक्सेप्ट ना हो, उस चीज़ को अवॉइड करता है, ताकि हम कुछ सैंपल्स देख लें। नहीं तो क्या होता है ना, कई बार मशीन एक लॉट को पूरे को मतलब कुछ मतलब परेशानी होती है मशीन में और पूरे लॉट को वो ख़राब कर देती है। तो सैंपल्स उठाने से हमें ये पता चलेगा कि पूरे लॉट में हमारे किस टाइप के आइटम्स हैं। सैंपल्स का इंस्पेक्शन करके आप डिसाइड कर सकते हो कि लॉट में अच्छे आइटम्स है कि बुरे आइटम्स है, उसके हिसाब से आप रिजेक्ट करोगे और एक्सेप्ट करोगे।
थर्ड है emphasizing on inspection of only samples, SQC avoids inspection of the entire lots. तो सैम्पल्स का मतलब इंस्पेक्शन करके आप बहुत अच्छे रिजल्ट्स ला सकते हो। अगर आप पूरे लॉट का इंस्पेक्शन करोगे तो वो आपके लिए टाइम कंज्यूम होगा और बहुत कॉस्टली भी पड़ेगा, ठीक है। तो बस उसके सैम्पल्स का, उसमें से कुछ चीज़ें उठा लो। अब भाई तुम जैसे जाते हो शॉप पे जाते हो किसी, तो आप चावल की बोरी को पूरे को तो इंस्पेक्ट करते नहीं हो, पूरे को चेक तो करते नहीं हो कि हाँ भाई इसमें ऊपर इतने अच्छे चावल है, नीचे क्या पता बेकार हो। आप ऊपर से कुछ चावल हाथ में लेते हो और उसके हिसाब से आप मतलब पूरी बोरी खरीदनी होती है, बोरी खरीदते हो, पाँच किलो दस किलो जितने भी खरीदने खरीद लेते हो, है ना। तो यही एस क्यू सी कहती है कि आप पूरे सैम्पल्स, पूरे लॉट को इंस्पेक्ट ना करके कुछ सैम्पल्स को इंस्पेक्ट करो और उसके हिसाब से डिसीजन लो अपने। Fourth and the last advantage of S Q C is it ensures high quality standards and enables the users to build up their goodwill. अब एस क्यू सी का अल्टीमेट गोल क्या है हमारा, कि जो क्वालिटी स्टैंडर्ड्स हैं हमारे मतलब ऑर्गेनाइजेशन के या जो हमारा प्रोडक्शन है वो अच्छी क्वालिटी का हो, ताकि हमारे अब अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्शन करोगे, अच्छी क्वालिटी के गुड्स बेचोगे तो आपका क्या होगा, आपके ऑर्गेनाइजेशन की गुडविल बढ़ेगी, है ना, नाम होगा ऑर्गेनाइजेशन में। तो यही है एस क्यू सी। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा इस वीडियो में। फ़िलहाल के लिए तो इतना ही, और न्यूमेरिकल्स कवर नहीं किए हैं, न्यूमेरिकल्स में कुछ डाउट है तो पूछ लेना। और मेरे को लगता है क्योंकि थ्योरी ही इसकी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में थ्योरी ही पूछी जाती है। अभी तक जितने मैंने क्वेश्चंस पढ़े हैं इसके बारे में तो प्रोडक्शन के पेपर के, ठीक है। तो अगर कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें, और लाइक तो अब तक हो ही गई होगी वीडियो, अगर नहीं हुई है तो कोई बात नहीं, अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा, लाइक कर दो वीडियो को। और अगर डिसलाइक करने वाले हो या डिसलाइक कर रहे हो तो प्लीज़ रीज़न लिख देना कमेंट में, ताकि मैं इम्प्रूव कर पाऊँ, और नहीं लिखना है तो फिर वो आपकी मर्ज़ी है। और सब्सक्राइब करना भूलना मत चैनल को, सब्सक्राइब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, have a nice day, all the best for your exams.